नमस्कार, स्वागत है आपका Bharat Samvad में। मैं हूं Amrita Rai और आज Bharat Samvad हैदराबाद के मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से। आज Bharat Samvad देश की उस आबादी के सिलसिले में जो संख्या के लिहाज से देश की कुल आबादी का तकरीबन चौदह फीसदी है, लेकिन देश के विकास में उसकी हिस्सेदारी नगण्य के बराबर है। आखिर क्या है उसके पिछड़ेपन की वजह? ये जानने के लिए सरकार ने कुछ साल पहले Sachar Committee बनाई। उस Sachar Committee की report को आए हुए भी छः साल से ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन आखिर कहाँ तक पहुँची है सरकार की कार्रवाई और उस सिलसिले में सरकार कितनी गंभीर है, आज इस पर चर्चा करने के लिए हम इस कैंपस में मौजूद हैं और हमारे साथ हैं कई खास मेहमान। खुद केंद्र सरकार में माइनॉरिटी मिनिस्टर के रहमान खान साहब हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है रहमान खान साहब आपका। हमारे साथ इसके अलावा कई और ख़ास मेहमान हैं। हमारे साथ हैं अमिताभ कुंडू, जो कि डाइवर्सिटी इंडेक्स कमेटी के अध्यक्ष रह चुके हैं और जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका अमिताभ जी। हमारे साथ हैं मोहम्मद मियाँ साहब, जो कि खुद मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। बहुत स्वागत है आपका मोहम्मद साहब। और हमारे साथ हैं जाहिद खान, जो कि सियासत उर्दू अखबार के संपादक हैं। जाहिद साहब, आपका भी बहुत स्वागत है। और हमारे साथ हैं उज़्मा नाहिद, जो कि मेंबर हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की और आईवा से भी जुड़ी हुई हैं। बहुत बहुत स्वागत है उज़्मा। हम इन तमाम मेहमानों से उन सवालों को ज़रूर पूछेंगे जो देश की मुस्लिम आबादी के सिलसिले में बार-बार पूछी जाती रही हैं, लेकिन आप सब मेहमानों से भी गुजारिश है कि आप भी अपने सवाल इन मेहमानों से कर सकते हैं। और इसके अलावा दिल्ली स्टूडियो में भी हमारे साथ एक ख़ास मेहमान हैं, माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन वजाहत हबीबुल्ला साहब। हबीबुल्ला साहब, आपका भी बहुत स्वागत है। सबसे पहले रहमान खान साहब, आपसे शुरुआत करना चाहूँगी। छः साल से ऊपर हो चुके हैं Sachar Committee की report को आए हुए, लेकिन जितने भी मुस्लिम समुदाय के लोगों से, जानकारों से बातचीत होती है, वो कहते हैं कि उस report के आने के बाद और भी कई सारी कमेटियां बनाई गईं, बावजूद इसके कुछ ज़्यादा प्रगति नहीं हो पाई है। हालांकि अगर गवर्नमेंट की वेबसाइट को देखें, 2007 से लेकर 2012 के बीच कई सारे कदम उठाए गए हैं। ख़ासतौर से 6 लाख महिलाओं के बैंक अकाउंट खोले गए हैं, 6000 पी एस यूज़ बैंक खोले गए हैं अलग-अलग इलाकों में देश के। व्यावसायिक विकास के लिए 1911 प्रोग्राम्स चलाए गए हैं और उसका फ़ायदा भी 33,000 से ज़्यादा लोगों को हुआ है। उसके अलावा एम एच आर डी की तरफ से तमाम प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं, चाहे वो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की बात हो, चाहे आर एम एस ए की बात हो, और कई सेक्टर्स में और भी आ, कुछ काम हुए हैं, लेकिन वो काम कहाँ तक पहुँचे हैं?
टोटल Sachar Committee के 76 रिकमेंडेशन थे, उसमें सरकार ने 72 रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट किया और ये 72 रिकमेंडेशंस को 46 एरियाज़ में इसको लिया गया और 46 प्रोग्राम्स इसके बनाए गए।
हम्म।
इसका जो स्ट्रेस था जो Sachar Committee का, एक तो access to education,
हम्म। hmm.
access to bank loan, access to developmental programs of the government, development of the Waqf properties in the country and social inclusiveness, और जो स्पेसिफिक मुस्लिम डोमिनेटेड एरियाज हैं उसका area development. Access to education जो है सबसे बड़ा इम्पोर्टेंस दिया गया था जस्टिस Sachar Committee की report में।
जी।
तो इसको गवर्नमेंट ने इम्प्लीमेंट किया है by affirmative action, by having a scheme for scholarship.
hmm. Hmm.
It is a major program which was taken up. अब तक लगभग
जी।
ninety lakh students are getting scholarship,
hmm.
and this year we have a target to forty lakh scholarship और फ्रेश स्कॉलरशिप देने का है। So this is one of the most successful program even after the assessing.
hmm, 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 hmm. hmm. ji, जितनी, जितनी रिकमेंडेशंस थी उसमें यही एक प्रोग्राम है स्कॉलरशिप का जिसको माना जाता है कि अब तक का सबसे सक्सेसफुल प्रोग्राम है, और बाकी जो सजेशंस थी या रिकमेंडेशंस थी उस पर चर्चा करेंगे। लेकिन मोहम्मद मियाँ साहब, मेरा सवाल आपसे यह है कि मिनिस्टर ने कहा कि एक्सेस टू एजुकेशन एक मेजर थ्रस्ट एरिया था, उसको सफल बनाने के लिए आप लोग की तरफ से, क्योंकि आप एक ऐसे संस्थान में वाइस चांसलर हैं जिसकी नींव ही इसी आधार पर पड़ी, उस संस्थान की तरफ से क्या किया जा रहा है?
मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का मैंडेट, जिसमें उर्दू मीडियम के ज़रिए तालीम, लड़कियों की तालीम, वोकेशनल और प्रोफेशनल एजुकेशन पर ज़ोर, मैं समझता हूँ कि इसके जो एक्ट का जो प्रियम्बल है वो Sachar Committee की रिकमेंडेशन से बिल्कुल मेल खाता है।
हम्म।
और ये एक इदारा ऐसा है, क्योंकि इसका एक्ट में भी ये शामिल है कि जो Sachar Committee की रिकमेंडेशंस को इम्प्लीमेंट करने में पूरी तरह से मददगार साबित हो सकता है।
हम्म।
मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी ने इस तरफ जो कदम उठाए हैं और Sachar Committee के तहत जो हमको मरायात मिली, उसमें हमने पॉलिटेक्निक्स खोले, हमने स्कूल खोले, हमने टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेजेस खोले और हमें आगे भी टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज खोलने की इजाज़त मिल गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीन टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेजेस और मिल गए हैं। हमने सारे मुल्क में कुछ हमने खोले हैं अभी इदारे और कुछ और खोलने का भी इरादा है।
हम्म। जी।
तो मैं समझता हूँ कि Sachar Committee की रिकमेंडेशन का जहाँ तक implementation है, हमें काफ़ी मदद मिल रही है उससे और हम आगे बढ़ रहे हैं।
कुंडू साहब, आपने जो डाइवर्सिटी इंडेक्स बनाए जाने की के सजेशंस दिए, उसमें क्या पेचीदगियां थीं और क्यों नहीं आखिर वो इम्प्लीमेंट हो पा रहा है, और अगर वो इम्प्लीमेंट हो तो मुस्लिम समुदाय को किस तरह का फ़ायदे की आप उम्मीद देख रहे हैं?
सचर कमीशन का विजन ये था कि हम डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करें हमारे देश में, उसको एक प्रॉब्लम ना समझ के उसे हम प्रमोट करने की कोशिश करें और सिर्फ सार्वजनिक संस्थाओं में ही नहीं, निजी संस्थाओं में भी उसकी कोशिश करनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
इसलिए हमारी जिम्मेदारी ये थी हमारी कमीशन के, के सामने कि हम ऐसा एक न्यूमेरिकल नंबर हम प्रपोज करें जिसके आधार पर इन संस्थाओं का, सार्वजनिक और निजी संस्थाओं का एक रैंकिंग हो सके, रेटिंग हो सके और कुछ फंड्स हो जो इनके रेटिंग के बेसिस पे हम उनको एलोकेट कर सकें, ताकि जो संस्थाएं जो डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट करती हैं, जहां पर इस डाइवर्सिटी में एक चीज मैं बता दूं, कास्ट को भी शामिल किया गया था रिलीजियस माइनॉरिटी के साथ में, इसमें जेंडर को भी शामिल किया गया था, ये भी Sachar कमीशन के पर्सपेक्टिव में था।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
इन तीनों चीजों को मिलाकर जो डाइवर्सिटी इंडेक्स बनेगी उसके आधार पर अगर हम वित्तीय अलोकेशंस करें, आवंटन करें और कुछ इंसेंटिव्स दें, और जो प्राइवेट संस्थाएं हैं जो सरकार पर आधारित निर्भर करती हैं क्योंकि उन्हें कॉन्ट्रैक्ट्स चाहिए, उनको भी इसी डाइवर्सिटी के इंडेक्स के तहत दिया जाए।
हाँ। तो शिक्षा की शिक्षा की बात हुई, आप रोजगार की बात करें, ब्यूरोक्रेसी की आपने बात की, ब्यूरोक्रेसी में बमुश्किल ढाई परसेंट के करीब मुस्लिम हिस्सेदारी इस समय देश में है, लेकिन जो ज़मीनी स्तर पे आप लोग समस्याएं देखते हैं वो शिक्षा और रोजगार के अलावा और कौन-कौन सी ऐसी समस्याएं हैं जो आप लोगों को एक पत्रकार होने के नाते, एक अखबार के संपादक होने के नाते रोज़मर्रा के जीवन में आप मुस्लिम समुदाय के फेस करते हुए और सामने आते हुए देखते हैं?
बिल्कुल सही है।
मुसलमानों का मसला ये है कि जो हैदराबाद में देखा जा रहा है कि ख़वातीन हमारी बच्चियां पढ़ रही हैं और स्कूल से छठी और सातवीं जमात के जो ड्रॉप आउट्स हैं वो मर्द बच्चे हैं, इसलिए कि माँ बाप ये चाहते हैं कि फाइनेंशियली अगर ये बच्चा पढ़ने के बजाय स्कूल छोड़ दे और स्कूल छोड़कर वो किसी होटल में या किसी कारखाने में काम कर ले तो उसको एक चार पाँच सौ रुपये घर चलाने के लिए मदद मिल सकती है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
तो जो ड्रॉप आउट मर्द बच्चों में हो रहा है वो इतना ख़तरनाक है कि कल कोई इनसे शादी करने के लिए तैयार नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
बच्चियां तालीम के मैदान में बहुत आगे हैं, बहुत अच्छी तालीम हासिल कर रहे हैं, मेडिसिन में डिस्टिंक्शन के साथ पास हो रहे हैं, स्टेट रैंकर ला रहे हैं, जिसकी वजह से उनको बिट प्लानी में मुलाजिमतें मिल रही हैं।
हम्म।
लेकिन ये सब होने के बावजूद अगर सर्वे के मुताबिक हर तीन महीने को मर्द बच्चे स्कूल से तकरीबन 250 ये ड्रॉप आउट्स होते हैं, तो ये हमारी कौम के लिए बहुत ख़तरा है।
हम्म। एक आंकड़ा बताता है कि अगर मैट्रिकुलेशन लेवल पे देखा जाए तो सिर्फ पाँच परसेंट बच्चे विलेज में और सात परसेंट बच्चे अर्बन एरियाज़ में एजुकेट हो रहे हैं।
एजुकेशन की जहाँ तक बात है, एजुकेशन की तरफ रुझान बढ़ा है और बहुत से स्कूल्स भी इस्टेब्लिश हुए हैं, लेकिन अभी रिसेंटली जो ये एजुकेशन बिल आया है उसकी वजह से जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं स्कूलों को, वो बहुत डेंजरस है, जिसमें 18 नंबर पॉइंट उसमें जो है वो ये कहता है कि जो नॉन रजिस्टर्ड इदारे हैं, स्कूल्स हैं, उनको इमीडिएटली बंद कर देना चाहिए क्योंकि वो रजिस्टर्ड नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
19 पॉइंट कहता है कि ना बंद करने की सूरत में पर डे एक हज़ार रुपये फ़ाइन होगा।
हम्म।
ये स्कूल जिनको रजिस्ट्रेशन नहीं मिला है, ये भी दानिस्ता हो गया, रजिस्ट्रेशन दिया नहीं गया, बरसों से वो अप्लाई कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद ये अपनी अपनी रकमें जमा करते हैं, ज़कात की रकम, सदक़ात की रकम कम्युनिटी से जमा करते हैं और उसके बाद उन पर एक हज़ार रुपये फ़ाइन हो।
हम्म।
तो इस वक्त तो हाल ये है कि बॉम्बे जैसे सिटी में लोग स्कूल खोलते हुए डर रहे हैं।
वजाहत हबीबुल्ला साहब, आपके पास आना चाहूँगी। आप मुस्लिमों के अपलिफ्टमेंट के लिए अपने लेवल पे क्या काम कर रहे हैं और आप जब इस तरह के डेटा और इस तरह के आंकड़े देखते हैं, उससे उबारने के लिए इस समुदाय के आपकी नज़र में सबसे बड़ी चीज़ क्या की जानी चाहिए?
हमने जो पाया है हिंदुस्तान भर से जो हमारा राब्ता रहा है, जो जो मौलवी साहबान हैं या कौम के लोग हैं, औरतें मर्द, गांव में भी और शहरों में भी, तो ये एक चाहत है हर एक में कि हाँ हमारे बच्चे तालीम पाएँ, और तालीम अगर पाएंगे तो फिर इसी यही एक तरीक़ा है तरक्की करने के लिए। एक तो ये एक बहुत ही बड़ा मसला है जिसके सामने हम इसका सामना कर रहे हैं और इसमें हमारी मदद हो रही है Sachar Committee Report से और ये पंद्रह नुकाती प्रोग्राम से। एक दूसरा मसला है जिसके बारे में हमने अभी लिखा है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया को भी और ये जो ब्रॉडकास्टिंग काउंसिल है, इसमें यह है कि हमने ये पाया है कि अक्सर जब ये इस किस्म के आतंकवादी के हमले होते हैं तो अब एक अजीब सी बात हो गई है कि फ़ौरन किसी मुसलमान का नाम करना लेना शुरू कर देते हैं। तो इसमें खुशी की बात यह है कि इस इस एतराज़ पे हमने जो लिखा है, हमारे कमीशन ने ये टेकअप किया है, तो प्रेस काउंसिल ने भी इसके ऊपर काफ़ी लोगों से कहा कि इस इस किस्म की बात ना करें।
महिलाओं का मुद्दा जो है वो भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि अभी तो जो बात बातचीत हो रही है वो केवल ओवरऑल पॉपुलेशन के बारे में बात हो रही है, उस मुस्लिम महिला के बारे में बात नहीं हो रही है जो उस पॉपुलेशन में भी काफ़ी पिछड़ी हुई अपने आप को महसूस कर रही है। आप लोग बरसों से काम कर रही हैं, मुस्लिम लॉ बोर्ड में मेंबर भी हैं आप। मुस्लिम महिलाओं की सबसे बड़ी समस्या क्या है? क्या वो जो अभी रहमान खान साहब ने कहा कि छात्रवृत्ति हम बड़े पैमाने पर दे रहे हैं, जो एचआरडी मिनिस्ट्री है वो बालिकाओं की शिक्षा के लिए बड़े पैमाने पर हॉस्टल खुलवाना और स्कॉलरशिप प्रोग्राम चलाना और रिजर्वेशन देना, ये सब कुछ कर रही है। क्या उससे कुछ अपलिफ्टमेंट हुआ है?
सेंटर स्कीमें पास करती है, सेंटर की तरफ से बहुत अच्छी स्कीमें आती हैं, अनाउंसमेंट हो जाते हैं, फिर वो स्टेट की तरफ जाती हैं। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट जो है वहाँ अगर आप जा रहे हैं, वहाँ अगर किसी भी वजह से आपको नहीं मिल रहा है तो सेंटर उनसे दोबारा नहीं पूछता कि वो पूरा फंड जो है वो उनको एलोकेट किया गया या नहीं।
हम्म हम्म
मौलाना आज़ाद जैसी ऑर्गेनाइजेशन को भी महिला आर्थिक विकास मंडल के थ्रू कर दिया गया।
हम्म।
तो स्कीमों को अवेल करना बहुत मुश्किल है। तीसरी बात, जो बीपीएल की स्कीम है जो थ्रू बैंक्स हैं वो काफ़ी डिफ़िकल्ट है, क्योंकि इतनी कंडीशंस हैं कि उसमें आपका टैक्स पेयर होना चाहिए, उसमें आप गारंटी वो लाएँ, अपने राशन कार्ड्स लाएँ।
आपकी जो समस्या है उसके उसका निदान किस तरीके से केंद्र सरकार की तरफ से हो सकता है? रहमान खान साहब, दूर किया जा सकता
देखिए, उज़्मा जी ने जो कहा है ये बिल्कुल सही है कि जो आरटीआई के आने के बाद अनरिकग्नाइज स्कूल्स को बंद कर जा रहा है,
हम्म
मगर मदरसों का जहाँ तक अरबी मदरसों का सवाल है उसको एग्जम्प्ट किया गया है।
हम्म
बिल अमेंड करके ये एतराज़ था तो हाल ही में गवर्नमेंट ने आरटीए एक्ट को अमेंड करके मदरसों को एग्जम्प्ट किया गया है। हमारी ये मुश्किल है कि हम डायरेक्ट कोई भी सुविधा लोगों तक पहुंचा नहीं सकते। Central government through state government ही हमारी एक मैकेनिज़्म होती है। स्टेट गवर्नमेंट्स में मैं मानता हूँ कहीं कहीं ये स्कीम से पहुँच नहीं रहे हैं और कहीं हम ऐसे कंडीशंस लगा दिए हैं कि वो एप्लीकेशंस भी आएंगे तो थ्रू स्टेट गवर्नमेंट से, तो इसलिए इस इसके ऊपर हमारी एक स्टडी हो रही है।
हम्म
कोशिश ये हो रही है कि ये जो स्कूल्स हैं, अनरिकग्नाइज स्कूल्स हैं, इनको एन ओ I S से जोड़ा जाए, नेशनल ओपन स्कूल से जोड़ा जाए और उसके ज़रिए से हम हर स्कूल को जो सेंटर्स इनको जहाँ जहाँ अनरिकग्नाइज हैं उनको एन ओ एस के सेंटर बन गए तो वो रिकग्नाइज हो जाएंगे। इसकी तरफ हमारी मिनिस्ट्री भी गौर कर रही है। हमारे यहाँ सबसे दुश्वारी मुसलमानों के जो जो मैंने महसूस किया मिनिस्ट्री में आने के बाद कि हमारे पास एन जी ओज़ की कमी है।
हम्म।
हम लोगों तक पहुंच सकते हैं एन जी ओज़ के ज़रिए से। हुकूमत से एक्सपेक्ट करें कि वो आपके पास जाएंगे, स्कीम ले जाएंगे, ये बहुत मुश्किल बात।
क्यों, हुकूमत तो पूरा सिस्टम चलाती है, सिस्टम के थ्रू क्यों नहीं पहुंचाया जा सकता?
नहीं, मैं बताता हूँ, मैं हुकूमत चलाती है जो आज इस इस बहस में मैं नहीं पढ़ना चाहता कि हुकूमत से डिलीवरी सिस्टम डिफेक्टिव होता है।
हाँ।
ये सिर्फ माइनॉरिटी की हद तक नहीं, पूरे हमारे प्रोग्राम्स जो आज लोगों तक नहीं जाने के कंप्लेंट्स हैं, ये डिलीवरी सिस्टम है। इसलिए हमारी मेरी जो अपील है मैं कि ज़्यादा से ज़्यादा एन जी ओ और मुस्लिम कम्युनिटी के जो ज़िम्मेदार हैं उनको इसमें ज़्यादा अवेयरनेस पहुंचाने तक, जब अवेयरनेस आ जाए तो लोग आप ऑटोमेटिकली अपने राइट्स को जानना चाहते हैं।
हम्म। जी, तो
अवेयरनेस की कमी है ये मानता हूँ, इसके ऊपर हम कोशिश कर रहे हैं।
जी, तो कम्युनिटी की भी जिम्मेदारी बनती है अपने लोगों के
बिल्कुल बिल्कुल। और सच्चार की कमेटी में कम्युनिटी की जिम्मेदारी को बहुत ज़ोर से स्ट्रेस किया गया है कि
नहीं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि कम्युनिटी अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझ रही है और उसकी तरफ आपका ध्यान नहीं दिला रही है। कम्युनिटी के बहुत सारे लोग अलग-अलग वक्त पे बोलते भी रहे हैं और यहाँ पर भी बहुत सारे लोग हैं जो आपसे आने वाले ब्रेक के बाद सवाल पूछेंगे।
नहीं, मेरा मे, मेरा कहना है कि बोलने से सिर्फ नहीं, उसमें हिस्सा लेना चाहिए, पार्टिसिपेट होना चाहिए।
हाँ, वो किस तरह से हिस्सा ले रहे हैं और किस तरह की उनको समस्याएं फेस करनी पड़ रही है, इस पर आपसे बातचीत करेंगे। एक ब्रेक के लिए रुकते हैं, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। तो हम बात कर रहे हैं मुस्लिम आबादी की समस्याओं की और उन समस्याओं को दूर करने के लिए सरकार की तरफ से चल रही कोशिशों की। हमारे साथ तमाम खास मेहमान तो हैं ही, लेकिन एक आबा, उस आबादी का बहुत बड़ा रिप्रेजेंटेशन भी यहाँ पर मौजूद है। आप कुछ सवाल करना चाहते हैं, पूछिए।
मुसलमानों का पहला मसला जो है वो सारे मुल्क में लो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन का है, चाहे आप पार्लियामेंट से लें या फिर जैसा ग्राम पंचायत की सतह तक और असम्बलियों में देखें तो ये मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन के बगैर मुस्लिम मसाइल सही तौर पर हुकूमत तक नहीं जा सकते हैं।
जी, दूसरा?
दूसरा मसला जो है वो सबसे बड़ा वो ये है कि मुस्लिम अनएम्प्लॉयमेंट का है। आ, मुस्लिम अनएम्प्लॉयमेंट के मुताल्लिक़ मुझे यहाँ तक कहना पड़ेगा कि यहाँ तक कि कारपोरेट्स में मुसलमानों को मुलाजिमतें नहीं दी जा रही।
जी, और तीसरा?
और तीसरा मसला जो इस वक्त चल रहा है, जिसके जानिब जनाब वजाहत हबीबुल्लाह साहब ने भी तवज्जो दिलाई है, वो है जिसना एक हेटेड एटीट्यूड या हेटेड एटमॉस्फेयर अगेंस्ट मुस्लिम्स पूरे मुल्क में पैदा हो गया है। और जब तक हम इस माहौल को ख़त्म नहीं करते और उसके लिए पॉजिटिव स्टेप्स नहीं लेते और एक सेक्युलर माइंड एटीट्यूड को हर सतह पर नहीं अपनाया जाता, तब तक शायद जिसना मुसलमान फियरलेस ज़िंदगी नहीं गुजार सकते।
जी, आपने जो सवाल पूछा उसमें एक चीज़ मैं जोड़ना चाहूँगी।
Thank you.
अगर पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो आम तौर पर सत, औसतन 27 फीसदी के आसपास पार्लियामेंट में और विधानसभाओं में मुस्लिम का रिप्रेजेंटेशन रहा है। अभी जो है तेरह दशमलव चार फीसदी के हिसाब से रिप्रेजेंटेशन माना जा रहा है 2001 के सेंसस के मुताबिक। ये जो रिप्रेजेंटेशन है इसको बढ़ाए जाने के लिए क्या किए जाने की ज़रूरत है, उसके बाद हम रोज़गार और बाकी मसलों पे आएंगे।
देखिए, ये पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन जो होता है इसमें सरकार कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन जब बना सिर्फ scheduled caste and scheduled tribes को रिजर्वेशन दिया गया। उस वक्त पर इसके ऊपर बहुत बहस हुए, मैं डिटेल में नहीं जाना सकता। कॉन्स्टिट्यूशन हमें असेंबली के डिबेट्स हैं इसके ऊपर, किस वजह से सेपरेट रिजर्वेशन मना किया गया, इसके फ़ायदे क्या हैं, इससे नुकसान क्या हैं। मगर आज हमको अगर पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाने का जो है डेमोक्रेटिक सिस्टम से ही जाना चाहिए कि गवर्नमेंट की कोई एक Sachar Committee ने इसमें एक पॉइंट आउट किया है कि जहाँ जहाँ मुसलमानों की आबादी है उसको किसी ना किसी तरह से रिजर्व कॉन्स्टिट्यूंसी करार दिया जाता है, इसलिए वहाँ मुसलमान जहाँ उनकी आबादी अक्सरियत में है वहाँ कंटेस्ट नहीं कर सकते। ये ये, ये एक Sachar Committee का भी रिकमेंडेशन है, पॉइंट आउट है।
जी।
तो अब सरकार ने डीलिमिटेशन एक्ट को अमेंड किया है Sachar Committee के रिकमेंडेशन के ऊपर, और ये कहा गया कि अगर कोई एक ऐसे कॉन्स्टिट्यूंसी जिसमें इनकन्सिस्टेंसी है, जहाँ किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को उससे इफेक्ट होता है, तो प्रेसिडेंट को ये हक दिया गया है कि उसको आल्टर करने का।
हम्म।
तो वो अमेंड हुआ है, मगर इस ये नेक्स्ट डीलिमिटेशन कमीशन जब आएगा उसी वक्त इम्प्लीमेंट होगा, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है।
लेकिन सरकार इसे क्यों नहीं कर सकती है?
इस
अगर अगर समस्या इतनी बड़ी है तो उसको उसके हाँ।
नहीं, इसको सरकार ने कर दिया, सरकार ने एक्ट को अमेंड कर दिया। अब जो है कॉन्स्टिट्यूशन में डीलिमिटेशन कमीशन नेक्स्ट जब बनेगा,
लेकिन लेकिन सवाल ये है जो जानकार पूछ रहे हैं कि नेक्स्ट कमीशन का इंतज़ार क्यों कर रही है सरकार?
नहीं वो नहीं वो नहीं नहीं हो सकता, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना पड़ता है।
क्या वो चुनाव आयोग के जरिए इंटरवीन किया जा सकता है उसमें? जी
अब वो बड़ा मसला है, मैं इसमें कुछ
जी कुंडू साहब, एक और सवाल उनका था, वो था कि नौकरियों में रिप्रेजेंटेशन मुस्लिम्स का बहुत कम है।
अमृता जी, आपने शुरू किया था ये बताकर कि 14 प्रतिशत आबादी जो है मुस्लिम की है, और अगर राष्ट्रीय आय आय के आंकड़े तो कम्युनिटी वाइज नहीं मिलते, लेकिन टोटल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में मुस्लिम्स का शेयर सात या आठ प्रतिशत है, चौदह प्रतिशत जनसंख्या के बावजूद। और अगर आप पिछले 20 साल में इसकी ग्रोथ को देखें, मैं 93 94 से 2009-10 की बात कर रहा हूं, मुस्लिम्स का रूरल एरिया में और शहर शहरों में कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में बढ़ने का दर सब कम्युनिटी से कम है, including schedule caste and schedule tribe community. उसकी वजह क्या है? एक तो आपने बताया कि बेरोजगार, मुझे ऐसा लगता है कि जो पर्सपेक्टिव ये है कि मुस्लिम कम्युनिटीज कुछ एरियाज में रहते हैं, उन्हीं एरिया में इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा दिया जाए, वो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, कुछ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पर लोन दे दिया जाए, स्किल डेवलपमेंट कर दिया जाए। मुझे लगता है ये एग्जैक्टली Sachar कमीशन का पर्सपेक्टिव नहीं था। Sachar कमीशन ये कहती है कि mainstream करना चाहिए उन्हें, सरकारी गैर सरकारी जो संस्थाएं, जो मॉडर्न सेक्टर जो उभर के आ रही हैं, उसमें उनका हिस्सा मिलना चाहिए। और यही पर्सपेक्टिव था डाइवर्सिटी इंडेक्स का, कि वो एक जिस पैटर्न से हिस्टोरिकली जीते रहे हैं उनसे अलग आए। अगर आप देखें माइग्रेशन को, रूरल से अर्बन में माइग्रेशन को अगर आप देखें तो शेड्यूल कास्ट का तो कम है, Non schedule caste Hindu population का रूरल से अर्बन में माइग्रेशन बहुत ज्यादा है और माइग्रेशन के जरिए वो अपनी आर्थिक स्थिति को, सामाजिक स्थिति को ऊपर लेके जा रहे हैं। लेकिन मुस्लिम का जहां तक सवाल है, रूरल से अर्बन में माइग्रेशन जो है वो सबसे कम है। मुझे ऐसा लगता है कि डाइवर्सिफिकेशन होना चाहिए ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर का, उनके सोशल स्ट्रक्चर।
जी, आप कुछ कहना चाहते हैं?
मैं ये पूछना चाहता हूँ, आप स्टैटिस्टिक्स के माहिर हैं, क्या आप ये बता सकते हैं कि आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने जो चार परसेंट रिजर्वेशन की बात मुसलमानों के साथ की है, क्या उसका इम्प्लीमेंटेशन रियासत में बराबर हो रहा है?
आपने बहुत स्पेसिफिक सवाल पूछा है और मैं समझता हूं इसका स्पेसिफिक जवाब वही लोग देख सकते हैं जो आंध्र सरकार से रिलेटेड है। लेकिन मैं इतना कहना चाहूंगा कि जहां तक सचर कमीशन का सवाल है, उन्होंने वैसे रिजर्वेशन की बात एक्सप्लिसिटली कहीं नहीं कही है।
नहीं किए।
उन्होंने ये कहा है कि डाइवर्सिटी को बढ़ाना चाहिए, जो सामाजिक माहौल है, जो डिस्क्रिमिनेशन का है, जिसकी वजह से उन्हें नौकरियां नहीं मिल पा रही हैं सार्वजनिक संस्था में, उसे दूर करने की कोशिश करनी चाहिए।
सर,
क्या इंस्ट्रूमेंट होगा उसके बारे में उन्होंने स्पेसिफिकली नहीं कहा।
लेकिन सच्चर कमेटी ने भले न कहा हो, रंगनाथ मिश्रा कमेटी ने कहा है कि 15% रिजर्वेशन की जरूरत है।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। मैं तो सच्चर कमीशन की बात कर रहा हूं, सही है।
जी
एम्प्लॉयमेंट के सिलसिले में मैं एक बात कहना चाहूँगा।
जी।
देखिए, जो मैं <clears throat> एक सवाल पूछा गया कि एम्प्लॉयमेंट में रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है मुसलमानों का, और उसके दो वजहें हो सकती हैं। एक तो तालीमी मयार की वजह हो सकती है और दूसरी वजह जो तीसरे सवाल से जुड़ी हुई है कि डिस्क्रिमिनेशन होता है। डिस्क्रिमिनेशन होता है, अगर बराबरी का भी कहीं पर मामला होता है तो शायद मुसलमान को ये महसूस करता है कि उसको नौकरी इसलिए नहीं मिली कि वो मुसलमान है। अब इस एटीट्यूड को कैसे बदला जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और वो सवाल मुसलमानों को भी एड्रेस किया जा सकता है और गैर मुस्लिम्स को भी एड्रेस किया जा सकता है।
हम्म, यस।
जी
जब तक एसिमिलेशन की गुंजाइश ज़्यादा नहीं पैदा होगी तब तक ये फीलिंग मुसलमानों में भी रहती है और दूसरे लोगों में भी रहती है।
जी। तीस्ता, आप सामाजिक क्षेत्र में लंबे समय से काम कर रही हैं और उस समुदाय के साथ भी काम कर रही हैं जिसके बारे में हम आज बहस कर रहे हैं। ये जो एटीट्यूड की समस्या है और जो अवेयरनेस की समस्या है, उसे आप कितना गंभीर मानती हैं और उसे दूर करने के लिए आपकी नज़र में क्या किया जाना चाहिए?
नहीं, समस्या तो बहुत गंभीर है। बस मैं मेरे इंटरेक्शन में दो तीन बिंदु जोड़ना चाहती हूँ। एक मेरा ये बिंदु ये है कि सर, सच्चर कमेटी का एक स्पेसिफिक रिकमेंडेशन था, वो मुश्किल नहीं है सरकार के लिए, पता नहीं आज तक वो क्यों नहीं हुआ, कि एक नेशनल डेटा बैंक होनी चाहिए जिसमें आपके डाइवर्सिटी प्रोफाइल भी होगी और आपकी डेप्रिवेशन प्रोफाइल भी होगी। आज तक सरकार ने उसके लिए क्या कदम बढ़ाया है? हम कई और कमिटीज़ में भी बैठे हुए ये सवाल पूछते जाते हैं मगर हमें जवाब नहीं मिलता। Till we have a proper national data bank that tells us the difficulties, we will not be able to have NGOs who work. दूसरी बात सर कि आपने स्कॉलरशिप, बिल्कुल आपकी स्कॉलरशिप स्कीम्स आपकी ज़्यादा सक्सेसफुल स्कीम है, हम मानते हैं, मगर हमारा मानना है, अभी गुजरात हाई कोर्ट में जजमेंट भी आया है जिसमें चैलेंज किया गया था आपका स्कीम, That judgment has established कि अफर्मेटिव एक्शन के जरिए आपने ये स्कॉलरशिप्स दी। हमारी ये गुजारिश है कि जैसे हमारे दलित आदिवासी बच्चों को 100% स्कॉलरशिप दी जाती है, वैसे हमारे मुसलमान बच्चियों और बच्चों को 100% देनी चाहिए। ये 10% 20% से फ़ायदा नहीं होता सर, ये 10% 20% से वो क्रिपल होते हैं, वो एडमिशन लेके फिर नहीं भर पाते हैं।
जी।
तो आप अगर स-, स-, समुदाय की समस्याएं देखें तो ये स्कॉलरशिप को आप आर्टिकल फोर्टी, अ, आप, अ, आर्टिकल, अ, 46 के जरिए, not article 15, क्योंकि आर्टिकल 15 को गलत इस्तेमाल किया जाता है रिजर्वेशन का। As per affirmative action, give 100% scholarships to Muslim children of a certain caste. I'm not saying कि आपका कास्ट जो क्रीमी लेयर को दीजिए, जिसका इनकम लेवल इसके लो हो, तो इसमें लाइकलीहुड है कि इसका इस्तेमाल फुल होगा और बेनिफिट भी फुल होगा। आखिरी बात, जो भी आपकी स्कीम हो उसमें आपका एप्लीकेशन महिलाओं खवातीनों के जरिए होना चाहिए।
जी।
अगर कोई भी समुदाय को बढ़ना है तो it is through their women.
जी।
आपने तीन इश्यू उठाए, मैं एक तो डेटा, नेशनल डेटा बैंक, मैं मानता हूँ तीन रिकमेंडेशन हम आज तक इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए हैं। एक डाइवर्सिटी इंडेक्स, दूसरा नेशनल डेटा बैंक, तीसरा इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन। ये तीन एक में जुड़े हुए हैं, तो इसलिए ये तीनों का जो हम इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए थे। अब हमारी कोशिश है कि अब बहुत जल्द equal opportunity commission bill parliament में प्रेजेंट किया जाएगा। We have already taken initiative and it will be inshallah in this session, end of the session, it will be, uh, the Equal Opportunity Commission will be established. The second thing is diversity index and data bank. There was confusion as to who will do this. So now we are thinking of entrusting the National Data Bank and also diversity index monitoring to the Equal Opportunity Commission. So that is the reason now hopefully I, I am sure that, uh, in a very short time the, all the three unimplemented Sachar Committee recommendation will be implemented. As far as the scholarship is concerned, you are right, there is demand. We have steadily increasing the number of scholarship. I, now I will tell you, we are now studying the number of applications, how many applications are rejected. We have to create, as you rightly said, we still now have not have data. Now we are, we are assessing that how many students are applying, how much it is required, and, uh, my endeavor is to see that it is demand driven scholarship, not the, uh, targeted, uh, scholarship. It will be demand driven, and towards that I am working. Hopefully, I will succeed.
वजाहत साहब, आपने यहाँ पे बहस सुनी, जो तीन मुख्य मुद्दे हैं वो मुद्दे हैं शिक्षा के, रोजगार के और
दूसरी की भी स्कॉलरशिप
दे रहे हैं, दे रहे हैं।
इसके अलावा अफर्मेटिव एक्शंस के लेवल पे और जो
आर्टिकल फाइव फोर्टी फोर दिए
Six hundred, six hundred.
दूसरी चीज़ें हो रही हैं उसको लेके।
चीज़ों पर आपकी नज़र में क्या ये जो Teesta ने सुझाव दिए हैं वो अप्रोप्रिएट हैं और उसको लागू करने के लिए क्या किए जाने की ज़रूरत है?
अब now we are increasing thousand.
जो योजना आयोग है तो उसने अपने 2011 ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में ये कहा है कि जो एक्सक्लूडेड ग्रुप्स हैं उसमें शेड्यूल्ड कास्ट हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, और पहली दफ़ा उन्होंने उस मुसलमान भी इसमें ऐड किया है। ये अफसोस की बात है क्योंकि रफ्तार जो प्रगति की बाकी समुदाय में हुई है उतनी मुसलमानों में नहीं हुई है। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स तो मॉनिटर तो कर रही है स्कॉलरशिप्स वगैरह की चीज़ें, लेकिन और जो काम है जैसे पंद्रह नुकाती प्रोग्राम में ये है कि जो भी डेवलपमेंट स्कीम्स हैं जैसे इंदिरा आवास योजना है और M N R E G A है, इस प्रकार की जो स्कीमें हैं, हर एक में पंद्रह फीसद जो है उसका फ़ायदा जाना चाहिए अल्पसंख्यकों को, लेकिन वो नहीं हो रहा क्योंकि उसमें शब्द जो इस्तेमाल हुए हैं वेर एवर पॉसिबल।
जी, तो सरकार की सरकार के हर महकमे को पंद्रह पंद्रह फीसदी योगदान का की भी एक व्यवस्था की गई
ग्यारह ग्यारह मिनिस्ट्रीज में जो सोशल सेक्टर के में काम कर रहे हैं मिनिस्ट्री, उनमें ये कंपलसरी है कि जो भी बजट एलोकेशन किया जाता है सेंटर से, इनमें पंद्रह परसेंट फिजिकल और फाइनेंशियल टारगेट फिक्स करके उसको डिलीवर करना पड़ता है फिफ्टीन पॉइंट प्रोग्राम के तहत।
जी हम्म जी, लेकिन
तो इसमें एजुकेशन प्रोग्राम आते हैं, इकोनॉमिक प्रोग्राम्स आते हैं, सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स आते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि ये रीच होने के लिए, जैसा कि मैं पहले भी कहा कि एन जी ओज़ को आगे आना चाहिए, वरना ये रीच नहीं हो पाएंगे।
नहीं, लेकिन ये जो मिनिस्ट्रीज़, आप ग्यारह मिनिस्ट्रीज़ की बात की, क्या सभी बढ़ चढ़ कर उसमें सहयोग कर पा रही हैं या कहीं कुछ पीछे छूट जा रहा है? इस पर चर्चा जारी रखेंगे। और इसके अलावा एक बंधुआ मजदूरी से भी जुड़ी हुई समस्या है, वो किस तरह से मुस्लिम समुदाय में को पीछे ले जा रही है और पिछड़ेपन की वजह बना हुआ है, उस पर भी चर्चा करेंगे। एक ब्रेक के लिए रुकते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। हम इस वक्त हैं हैदराबाद के मौलाना आज़ाद उर्दू यूनिवर्सिटी में और इस समय हमारे साथ हैं यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार। आप अपना सवाल पूछिए sir.
Thanks to Manmohan Singh government के उन्होंने Sachar Committee की त, को तश्कील दिया और उसकी बदौलत सरकारी तौर पर पहली मर्तबा मुसलमानों की जो बैकवर्डनेस है वो मंज़र आम पर आई। मगर यहाँ सवाल ये है कि एक जानिब मसला सामने आया है तो दूसरी जानिब अमल हो रहा है, मगर फीडबैक किस हद तक काम हो रहा है। इतने साल जो गुज़र गए, अभी आपने कहा छः साल गुज़र गए, तो छः साल में क्या हो पाया है?
हम्म
पहले जो स्थिति थी क्या अब भी वही स्थिति है? सरकारी तौर पे कोई मैकेनिज्म होना चाहिए जांच करने के लिए, वो नहीं है। वो अगर हो जाए तो बहुत कुछ हो सकता है।
नहीं, आपने सही कहा कि जो हमारे उपलब्धियां भी हैं,
जी, सरकारी तौर पर फीडबैक मैकेनिज्म के लिए।
आंकड़े भी हैं, अब तक क्या क्या तरक्की की है, कितने कितने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया है, कितने स्कूल्स ओपन किए हैं, कितने स्कूल कमरे ओपन किए हैं और कितने पॉलिटिक्स के ओपन किए हैं, ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के पास आंकड़े हैं। मैं मैं आंकड़ों से ज़्यादा मैं आपकी तरफ मैं आपकी बात को मानता हूँ कि फीडबैक अरेंजमेंट जो है, सरकार का फीडबैक अरेंजमेंट बहुत कमज़ोर है, मैं मानता हूँ। तो इसलिए हम इसका एक फीडबैक मैकेनिज़्म करने जा रहे हैं और हम एक नेशनल एडवाइज़री कमेटी बना रहे हैं। इसके ज़रिए से वो हम स्टैंडिंग कमेटी बना के हर एक Sachar Committee के जो जो हैं वो रिकमेंडेशन, उनके फीडबैक लेने के लिए एन जी ओज़ को इन्वॉल्व करने की हम कोशिश कर रहे हैं। एन जी ओ के, क्योंकि मैं बार बार दोबारा इसलिए तवज्जो दिला रहा हूँ कि जब तक सोशल ऑर्गेनाइजेशंस वो कम्युनिटी के लोग आगे बढ़ते नहीं अपना हक हासिल करने के लिए, तब तक कोई ये सब शिकायतें चलते रहते हैं।
जी, और वो अवेयरनेस के लेवल पे ही काम होगा तभी शायद ये आगे बात आ पाएगी।
हाँ जी जी, अब मैं बता रहा हूँ, एक छोटा सा एग्जांपल मैं देता हूँ कि अभी बात हुई इंदिरा आवास योजना की, जो बिलो पावर्टी लाइन के जो करिए, ज़ाहिर है कि मुसलमानों में बिलो पावर्टी लाइन के लोग ज़्यादा हैं। अब इसमें 15 पॉइंट प्रोग्राम में इंदिरा आवास योजना के स्कीम के तहत Minorities के लिए फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड हाउसेस का एक टारगेट, फाइनेंशियल और फिज़िकल टारगेट फिक्स किया गया है। स्टेट वाइज उसको डिवाइड किया गया है, डिस्ट्रिक्ट वाइज डिवाइड किया गया है। मगर लैक ऑफ अवेयरनेस है कि किसी को कहीं भी जाके पूछो, इतने मजमे में पूछो कि किसी को मालूम है कि इंदिरा आवास योजना किसी को, क्योंकि वो गरीबों में रहता है, वहाँ जाके कोई काम नहीं करता, मालूमात हासिल नहीं कर सकते। अगर आज आरटीआई जैसा वेपन रहने के बावजूद आपको इन्फॉर्मेशन हासिल करना बहुत आसान है।
हम्म।
एक ब्लॉक लेवल पे एक तहसीलदार को पूछ सकते हैं कि आपने कितने इंदिरा आवास योजना यहाँ पर बनाया और इसमें कितने मुसलमान, ये जाके ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि सेंट्रल गवर्नमेंट वहाँ जाके पूछेगी। तो यहाँ अवेयरनेस की कमी से हमारे स्कीम्स पहुँच नहीं रहे, मैं ये मानता हूँ।
हम्म।
तो हमारी ये पूरी कोशिश हो रही है कि अब ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट किया जाए, we reach to the local level, and इसीलिए हम एक एन जी ओज़ की एक एडवाइजरी काउंसिल बना रहे हैं at at the from block to national level, ताकि उनसे डिस्कस करें कि क्या कमियां हैं तो और उसको कैसा पूर कर सकते।
हम्म। हम्म। अमिताभ?
देखिए, मैं समझता हूँ कि तीस्ता जी ने एक बात जो कही थी कि एक नेशनल डेटा बैंक बने बनना चाहिए उसका सिर्फ काम ये डाइवर्सिटी इंडेक्स को ऑपरेशनलाइज करने के लिए नहीं है। मुझे लगता है इससे जो प्रेजुडिसेस जो हैं, जो जो डिस्क्रिमिनेशन के बारे में लोगों के परसेप्शंस हैं, उनको भी हम एड्रेस कर सकते हैं कि जब डेटाबेस अगर सही हो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन हमने, रहमान साहब माफ़ कीजिएगा, मैंने आपकी वो रिपोर्ट्स देखे हैं, कहा हमने 27 डेटा अपलोड कर दिया, ये काफ़ी नहीं है। मैं समझता हूँ कि डेटा के जनरेशन में ही जो रिलीजियस Minorities के अनुसार डेटा जनरेट होना चाहिए। और एक बात और, और मैं समझता हूँ कि ये जो you know diversity index जो है वो इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन से बिल्कुल अलग हटके दूसरी चीज़ को एड्रेस करता है। इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन क्या करती है, जो स्पेसिफिक इंस्टेंसेस हैं या स्पेसिफिक इंडिविजुअल्स के साथ में जो जातियां हुई हैं जिसकी वजह से ये परसेप्शंस हैं उसको एड्रेस करेगी, जबकि डाइवर्सिटी इंडेक्स सारे देश में ऐसा माहौल बनाएगी कि पब्लिक स्पेस में डाइवर्सिटी को स्थान मिलना चाहिए और जो संस्थाएं ऐसे नहीं कर रही हैं उन्हें इंसेंटिव नहीं मिलना चाहिए, उनका तरह तरह से डिस्करेजमेंट होना चाहिए। मैं समझता हूं प्राइवेट जो निजी संस्थाएं हैं वो भी अगर अपना डाइवर्सिटी इंडेक्स की रेटिंग कराएगी तो एक जन समुदाय में उनके खिलाफ जो डाइवर्सिटी को नहीं रेस्पेक्ट करते उनके खिलाफ एक प्रोटेस्ट हो सकता है, उनके कंज्यूमर मार्केट्स में असर पड़ सकता है। मुझे लगता है ये बहुत बड़ा नेशनल मूवमेंट शुरू हो सकता है अगर हम डाइवर्सिटी इंडेक्स के बेसिस पे एक देश में कॉन्शियसनेस को पैदा करें।
नहीं, मैं मानता हूँ, इसीलिए हम उसकी तरफ वर्क कर रहे हैं।
जी, उस
आपका रिपोर्ट तो हमारे पास आई है। तो डाइवर्सिटी, ये तीन जो आ, मैंने कहा कि diversity, equal opportunity commission and data bank, national data bank का हमारा टॉप प्रायोरिटी है।
जी धन्यवाद।
और डेटा बैंक, डेटा बगैर बगैर डेटा के आप प्रोसीड ही हो नहीं सकते, क्योंकि आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं रहता और डेटा के ज़रिए से क्यों गलत डेटा भी आ सकता है।
बिल्कुल सही है,
तो ये डेटा की तरफ हम तवज्जो दे रहे हैं। नेशनल डेटा बैंक भी बन जाएगा, क्योंकि ये तीनों में कैबिनेट ने डिसीजन ले लिया है।
बिल्कुल सही है।
ये ये, ये नहीं, नहीं मैं बताता हूँ, नहीं नहीं बत हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, ये ये तीनों जिसे सिर्फ ब्यूरोक्रेटिक इससे, क्योंकि डेटा बैंक क्या स्टैटिस्टिक डिपार्टमेंट चलाएगा या माइनॉरिटी मिनिस्ट्री चलाएगी, इस तरह के ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स है, तो हम वो दूर करके ये तीनों अब इम्प्लीमेंट करने जा।
राज्य सरकारें हैं जो स्टेटिस्टिक्स को भी घुमा घुमा।
लेकिन जाहिद साहब, एक और सवाल माइनॉरिटी के लोगों की तरफ से उठाए जाते हैं, वो ये है कि ये सब तो ज़रूरी है ही, लेकिन जो अभी तक उपाय किए जा रहे हैं या जो सुविधाएं दी भी जा रही हैं वो केवल मुस्लिम्स के बजाय Minorities के हक में जा रही हैं। उस Minorities में बहुत सारे और समुदाय के लोग भी और रिलीजन के लोग भी आ रहे हैं, तो जहाँ पर उनको इंडिविजुअल फ़ायदा होना चाहिए वहाँ पर उसका फ़ायदा जो कम संख्या में लोग हैं वो लोग ज़्यादा उठा ले जा रहे हैं, जैसे दूसरे धर्म के लोग ज़्यादा उठा ले जा रहे हैं। और जो मुस्लिम समुदाय 19% के तकरीबन देश में माइनॉरिटी है, उसका फिफ्टी, 15% उसमें मुस्लिम समुदाय है, उसको कम उसका फ़ायदा मिल पा रहा है। क्या इसको आप सही मानते हैं?
जिस तरह की बात हुई है कि जो सोशल एक्टिविस्ट हैं हैदराबाद में ख़ास तौर से, अगर ये कोई मिलकर काम करें, जैसा कि स्कॉलरशिप्स का मामला था, स्कॉलरशिप्स के मामले में गवर्नमेंट के जो लोग यहाँ स्कॉलरशिप के लिए एप्लीकेशन ले रहे थे, they have not provided more than 70,000 applications, whereas we have, as NGO, we have provided one lakh sixty five thousand applications through Siasat. So जब तक हम मिल के काम नहीं करेंगे, अगर ऐसे ही मिल के काम करेंगे तो जो आप बात कर रहे हैं कि दूसरी कौम के लोग भी ले रहे हैं, लेने दीजिए, अगर वो बैकवर्ड क्लास में है तो हमारे को कोई एतराज़ नहीं है, उनको लेना चाहिए।
उसका उसका मैं जवाब दूंगा।
जी।
इस इस।
ये जो आपने सवाल उठाया है, Minorities में हमने मैक्सिमम बेनिफिट हर स्कीम की, ये, ये I want to clear this कि हर स्कीम की मैक्सिमम बेनिफिट जा रही है मुसलमानों की, क्योंकि हम इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। 76% is the out of the total minorities, 76% of the populations are minority. All resources are divided equitably. There is no question of anybody taking over. Only in the case of bank credit, the, the percentage of the minority, and particularly Muslims, bank credit flow is less than their percentage, and we are working for it, because bank credit जो होता है affluent ज़्यादा जो है तो वो लेके चले जाते हैं। तो बैंक क्रेडिट में भी अब तक 14% it was when the Sachar committee was implemented, mm. the flow of credit was 7.6%. Now the government has made it compulsory that minority loans or priority sector loan, they have to 15% of the loan should go to the minorities. इससे इनका परसेंटेज आंकड़ा बढ़ा है। अब आंकड़ों के हिसाब से 14% तक गया है। 1,76,000 crores is the credit dispensed to the minorities. But इसमें जो 74% जो होता है रफली 1 लाख करोड़ होता है, मगर इनको पहुंचा है सेवेंटी सेवेंटी थाउजेंड करोड़।
जी, लेकिन एक सवाल वजाहत साहब आपसे ज़रूर जानना चाहेंगे, वो ये कि एक बड़ी मांग रही है कि मुस्लिम्स को रिजर्वेशन दिया जाए, तब फिर वो शायद बात आगे बढ़ पाएगी और लगातार इस कम्युनिटी की तरफ से ये मांग रही है। सरकार ने अपनी तरफ से कोशिश भी की लेकिन वो अभी तक लागू नहीं हो पाया है। आपकी नज़र में आप क्या कहना चाहेंगे?
ये एक बात है जो ज़ेर बहस है, लेकिन ये ज़ाहिर है कि जो अगर आप चाहेंगे, जैसे अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं और लोग हैं, हर एक के लिए जो कमज़ोर समुदाय है उसके लिए कोई ना कोई सहूलियात दी जा रही है, रिजर्वेशन दी जाए या कोई और तरीका निकाला जाए। तो इसके लिए इस जो जो मुसलमानों में से, अब मुसलमानों के लिए रिजर्वेशन, अब मैं कहूँगा मेरे लिए और मेरे बच्चों के लिए तो ये फ़जूल होगा, लेकिन ये है कि मुसलमानों में भी ऐसे अंग हैं, ऐसे वर्ग हैं जो कि पिछड़े हुए हैं और उनके लिए रिजर्वेशन की वही ज़रूरत है जो और पिछड़े वर्गों की ज़रूरत है।
जी हाँ।
मैं रहमान साहब से पूछना चाहूँगा कि क्यों कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट नहीं लाया जा सकता? आपकी पार्टी की तरफ से पार्लियामेंट में बिल पेश कीजिए, Minorities को पॉलिटिकल रिजर्वेशन दीजिए, ये हो सकता है।
जी।
और एक सवाल मेरा है मैडम कि मैंने क्योंकि एडिटर सियासत यहाँ जाहिद अली खान साहब भी हैं, उनके अखबार में भी पढ़ा है, दिन न्यूज़ में आया है कि जो अक़लियतों के लिए बजट सेंट्रल गवर्नमेंट ने अलाट किया उसको खर्च नहीं कर पाए।
एक
क्या ये इनएफिशिएंसी नहीं है?
जी
ये माइनॉरिटी जो है मिनिस्ट्री की या जो ज़िम्मेदारों की कि जो माइनॉरिटी के लिए बजट मंजूर किया गया डिफरेंट स्कीम्स में खर्च करने के लिए, वो खर्च हो नहीं पाया।
सर, मेरा सवाल आपसे सिर्फ ये है कि आर्टिकल 341 के ताल्लुक से जहां तक शेड्यूल कास्ट रिजर्वेशन का मामला है, आज़ादी के पहले मुसलमानों के भी वो तबके जो उस तरह के काम करते थे उन्हें शेड्यूल कास्ट का रिजर्वेशन हासिल था, लेकिन आर्टिकल 341 के जरिए 1951 में जो आया उसके बाद मुसलमानों के उन तबकों के जिनके हालात तो नहीं बदले लेकिन रिजर्वेशन के दरवाजे बंद कर दिए गए। आज हालात ये हैं कि वो काम करने वाले, कपड़ा धोने वाले या उस तरह के काम करने वाले जो मुसलमान हैं उन्हें शेड्यूल कास्ट के रिजर्वेशन से महरूम रखा गया, ये कहते हुए, जबकि कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि सबको बराबरी का हक है, मसावत की बात की जाती है, लेकिन यहाँ जो असल दलित मुसलमान हैं उनके साथ नाइंसाफी हो रही है।
जी।
जैसा कि Sachar Committee की report आने के बाद ये सबको पता चला कि महिलाओं की स्थिति जो है काफ़ी अच्छी नहीं है मुस्लिम समुदाय में। मेरा मानना ये है कि जो हम स्कॉलरशिप जो हमने स्कीम शुरू की उसमें महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन सही ढंग से नहीं हुआ, ख़ास करके वो हमारी बच्चियां जो तलाकशुदा हैं और उनकी किसी न किसी वजह से तालीम बीच में रुक गई, तालीम हासिल करना वो चाहती थी लेकिन उनके इक़्तिसादी हालात जो थे वो इस तरह के नहीं थे।
जी जी।
दूसरी वो ख़वातीन भी हैं जो कि बेवा हैं, जिनका कोई सरपरस्त नहीं है। तो मुझे जहाँ तक लगता है स्कॉलरशिप से ज़्यादा बेहतर ये तरीक़ा होगा सरकार की तरफ से कि उनको फ्री तालीम का बंदोबस्त किया जाए और साथ ही साथ उनको हॉस्टल भी प्रोवाइड किए जाएं जहाँ रह करके वो तालीम हासिल कर सकें।
ये चारों सवाल ये, ये पूरे मेरे ही हैं।
जी, तो समस्याएं इतनी हैं कि सवाल खत्म नहीं होने वाले हैं वैसे आप।
अच्छा। पूरे मेरे यहाँ पर चार सवालात उठाए गए हैं।
जी हाँ
सिराज साहब से भी लें।
एक तो एक सवाल उठाना है कॉन्स्टिट्यूशन को क्यों अमेंड किया नहीं किया जा
implementation.
हाँ,
सकता है। मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा सवाल है ये। कॉन्स्टिट्यूशन उतना आसानी से अमेंड नहीं हो सकता क्योंकि इसमें पूरे स्टेट्स का सहयोग होना चाहिए।
सबका सहयोग चाहिए।
सिर्फ कांग्रेस पार्टी अगर चाहती है कल अमेंडमेंट ला के कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड नहीं कर सकती क्योंकि ये फंडामेंटल है, तो पूरे three fourth of the state इसके ऊपर अग्री होना है। मैंने समझता हूँ कि this second, आपने कहा कि
इनएफिशिएंसी क्या है?
इनएफिशिएंसी, ये एक बहस चल रही है। देखिए, हमारे पास माइनॉरिटी मिनिस्ट्री में दो प्रोग्राम्स हम चलाते हैं, एक एमएसडीपी और एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम। जहाँ तक स्कॉलरशिप का है बजट पूरा इस्तेमाल हो रहा है। जहाँ एमएसडीपी है, हमारी मजबूरी यह है कि ये एमएसडीपी के जो प्रपोजल्स हैं स्टेट से एमिनेट होना चाहिए, स्टेट को भेजना चाहिए। वो स्कीम ऑफ थिंग्स उसको हम चेंज कर रहे हैं, अलग बात है। स्कीम ऑफ इसमें बहुत से स्टेट्स उनके जो प्रपोजल भेजना चाहिए उनके एरिया के लिए, वो हमारे पास प्रपोजल्स नहीं भेजे।
और जहाँ पे एमएसडीपी का उपयोग भी हुआ है उसके बारे में भी रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि वो उन एरियाज में हो गया है।
वो मॉनिटरिंग, वो, वो मॉनिटरिंग सही, सही जगह पर, क्योंकि ये पूरा जो स्कीम ऑफ थिंग्स था, मैं अभी बहस कर रहा था कि हम उसको इस थर्टीन फोर्टीन में कंप्लीट हम चेंज कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
अब जहाँ तक वहाँ स्टेट्स अपना प्रपोजल्स नहीं भेज पाए, उस वहाँ तक हम बजट स्पेंड नहीं कर पाए।
वो उन महिला का सवाल बहुत मौजूद है
उनका, उनका सवाल है, वो उनका सवाल बहुत ही वाजिब है। और हम महिलाओं के लिए हमारे पूरे स्कॉलरशिप में थर्टी परसेंट स्कॉलरशिप महिलाओं के जारी है आज। और मौलाना आज़ाद फाउंडेशन से हम फिर तीस करोड़ रुपये सिर्फ महिलाओं के लिए देते हैं स्कॉलरशिप। अगर वो जो विडोज़ के लिए, डाइवोर्स के लिए अगर कोई एक हम यकीनन उनको मदद करेंगे। एक स्कीम अगर कोई एनजीओ सामने आता, हमारे पास उनको डाइवर्स वुमेन को जेके वुमेन एम्पावरमेंट के लिए we have training program, employment program, वो हम हमारे प्रोग्राम्स को अगर आप जांच देखें तो उसमें ये सब मौजूद है। अगर कोई स्पेसिफिक रिकमेंडेशन है या सजेशन है आप हमको लिखेंगे तो हम इम्प्लीमेंट करेंगे।
जी। लेकिन इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या कोई खाका है, क्या कोई योजना सरकार की तरफ से बनाई गई है? इस पर चर्चा हम जारी रखेंगे। एक ब्रेक के लिए रुकेंगे और ब्रेक के बाद सवाल जवाब का सिलसिला। तो आज हम हैं हैदराबाद के मानू यूनिवर्सिटी में और आज हम इस बात पर बहस कर रहे हैं कि क्या मुस्लिम समुदाय की जो समस्याएं Sachar Committee के द्वारा इंगित की गई थी, उन समस्याओं को दूर करने में सरकार सक्षम हो पाई है, कहाँ तक उसने काम किया है और कहाँ पर काम करना बाकी रह गया है। इस वक्त हमारे साथ मानू के ही कांचा इलैया जी हैं। कांचा इलैया, आप सवाल करना चाहते हैं?
सब रहमान साहब से दो रिक्वेस्ट है मेरा, whether this is possible to do. For last two days हम लोग मुस्लिम वुमेन का स्टेटस पे एक सेमिनार किए, उसमें ये निकला है कि मुस्लिम वुमेन का status S C, S T, O B C women और ट्राइबल वुमेन से भी काफ़ी बुरा दिख रहा है। और ये कॉन्फ्रेंस में ये भी क्लियर हुआ that there is a very good Muslim women talent. Can the ministry constitute a Muslim women committee to make an exhaustive study of Muslim women status and what could be the measures to improve their status? Let them suggest, as it happened in the case of, you know, All India Women earlier, uh, Veena Majumdar ka committee aaya hai.
Sachar
There are excellent women in this community itself. That is number one. Because Sachar committee women के बारे में ज़्यादा नहीं बात की है, सो उस पर एम्फोसिस करना है। और दूसरा जो है, मिनिस्ट्री और जो Sachar Committee का लिए जो पैसा आए हैं वो मुस्लिम चाइल्ड को मदर का ऊम से शुरू करके स्कूल एंडिंग तक अगर फॉलो किए तो पॉवर्टी ज़्यादा से ज़्यादा एराडिकेट होगा। उसको आप जब आप मिनिस्ट्री में हैं, एक काम अगर कर सकते क्या, मोहल्लास में गरीब मुस्लिम वुमेन का जब प्रेगनेंसी हुआ तब से खाना और प्रोटीन देना गवर्नमेंट देख लेना, और मोहल्लास में किंडरगार्टन स्कूल्स जो एक दो तीन लोगों से चला सकते हैं, अच्छा schools, every Muslim child can be in the school from three to six, afterwards they can take care in various ways, वो कर सकती क्या?
पहली चीज़ है कि मुसलमानों के लिए जो पब्लिक स्पेस है वो श्रिंक हो रहा है। पहले मस्जिद और ख़ब्रिस्तान के लिए जगह नहीं मिलती थी, अब मुसलमानों को आम मोहल्लों में एक रीज़नेबल लोकेलिटी में घर नहीं मिलते हैं। इस सवाल को हम कैसे एड्रेस करें, ये आम मुसलमान क्वेश्चन करना चाहता है। दूसरा ये कि the government is shying away from by naming the schemes for Muslims, it uh, names it for minorities. Certain minorities are overrepresented, like Christians and Sikhs, in different sectors of life. So the benefits go to, obviously to go to them because they are more aware. तो इस सिलसिले में why the government is shying away from naming Muslims due to the fear of the BJP? Thank you.
Sir, only uh, मेरा ये सवाल भी है, ये सजेशन भी है। Uh, having been uh, associated with the initial stages of the Sachar Committee implementation level insofar as polytechnics and uh, ITIs are concerned, I feel मुझे ऐसा लगता है सर कि we have to ministry and the government of India should uh, give more importance for model schools.
In short, I will respond. Kanchi Elias Saab and your suggestion, all the three are under our consideration. We are working and uh, we are to only integrate. ICDS and we are working out. But already ICDS is covered this from UM to uh, this one. It is already covered. So that is also in ICDS 15% uh, allocation is there. So ICDS and the, uh, then we have uh, first standard to PhD also we have got. We will integrate. There is a good suggestion. Both the suggestions we will address it. Uh, as far as your suggestion is concerned, it is what we want to, we are, we are already having this scheme. We will uh, going towards the model school, and uh, from Maulana Azad Foundation, we are uh, doing this to set up this model schools, and we are uh, working with HRD. As far as uh, uh, Siraj's proposal is there, as far as the graveyards and the uh, one is there, that is the state government domain, because the central government has nothing to do with the land.
Siraj sahab.
But we have instructed the central, the state governments to look into these grievances. As far as the shelter is concerned, now earlier in 15-point program, ur-, urban, uh, housing poverty elevation was not there, now it is included. So the housing problem will can also be looked into, because, uh, we have e-, even there the 15%, uh, there is a, um, in the urban development ministry there is a housing, uh, for poor is there, that is also been looked after.
उज़्मा, एक सवाल आपसे, विमेन इश्यूज पर Sachar Committee ने कोई ख़ास पॉइंट आउट नहीं किया है, लेकिन आपकी नज़र में मुस्लिम महिलाओं के अपलिफ्टमेंट के लिए माहौल बदलने की ज़रूरत है या उन्हें अवेयर करके माहौल के अनुकूल बनाने की ज़रूरत है?
दोनों चीज़ें, दोनों चीज़ें होंगी। कहीं कहीं हमें कॉम्प्रोमाइज़ उनके साथ करना पड़ेगा कि उनके एरिया में, इसलिए कि जो बच्चे हैं, बच्चों को छोड़ के बाहर जाना भी औरत के लिए बहुत मुश्किल मसला है। और जो आपने एक ये कंचन इलाहिया साहब ने जो सवाल रेज़ किए हैं, उसका मैं ये जवाब दूंगी कि मुस्लिम औरत ख़ास तौर से आप देखें सहारनपुर से लेके भिवंडी तक जो हैंडीक्राफ्ट्स हैं वो सारे उनके हाथ में हैं। They are very much you know rich, उनके पास ये आर्ट हैं, डिफरेंट आर्ट्स हैं, लखनऊ और बनारस और अलीगढ़ एंड एवरीवेयर, और बॉम्बे में ये सब रिप्रेजेंटेशन नज़र आते हैं। मेरा आइडिया ये है कि मुस्लिम औरतों के लिए कॉटेज इंडस्ट्रीज़ हर शहर के अंदर बनाई जाएं, जो गवर्नमेंट कर सकती है, और इसमें ये सारी आर्ट्स एंड क्राफ्ट इसको प्रमोट किया जाए और इनके जो एक्सपोर्ट्स के हैं ये सारा निज़ाम औरतों के हाथ में दिया जाए, सारी मैन्युफैक्चरर भी वही हों और मिडल मैन हटा दिया जाए, सब पूरा औरतों के हाथ में होगा। पर आए।
आपका जो सजेशन है बहुत अच्छा सजेशन है। We have some schemes. If some organization come forward, we can directly, uh, we have got a National Minority Finance Development Corporation for addressing this, uh, women employment and all that. If you have this suggestion, if we, anyone, any NGO come forward, we will be able to, uh, assist this NGO with financial support.
एक पॉइंट मैं और रेज़ करना चाहूँगी कि हम अपने तजर्बे की बुनियाद पे इस नतीजे पर पहुँचे हैं, जिस पे रिसर्चर भी ये कह चुके हैं कि एक ट्रायंगल की ज़रूरत है कि government, corporate sector and NGO should unite together and they should work together.
Yes, yes, yeah, you are right.
तो उससे क्या होगा कि ये पॉवर्टी, क्योंकि कैंडिडेट्स जो हैं NGO, NGO as an NGO candidates corporate sector को वो देंगी, एनजीओज देंगी और गवर्नमेंट उनको हेल्प करे। अभी एक चीज़ ये देखने में आ रही है कि कॉर्पोरेट सेक्टर जिसका सर्टेन परसेंटेज उनको गरीबों को देना चाहिए, उन्होंने अपनी ही एनजीओज इस्टेब्लिश कर ली हैं। Now they are not paying the taxes.
तो ये जो चीज़ है इस पर भी कंट्रोल हो ताकि जो जो काम जिस तरह से गवर्नमेंट सोचती है उस तरह से वो प्रैक्टिकली हो पाए।
जी, एक सवाल आपसे है, क्या मुस्लिम समुदाय लोग, बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि सरकार जो पॉलिसीज़ चला भी रही है, जो सुधार के और अपलिफ्टमेंट के प्रोग्राम चला भी रही है, उसको भी बहुत हद तक मुस्लिम समुदाय का रेसिस्टेंस फेस करना पड़ रहा है। ख़ास तौर से Madarsa मॉडर्नाइजेशन के बारे में ये सबसे ज़्यादा कहा जाता है।
नहीं नहीं, मदरसे के लिए सबसे एक टेक्निकल एजुकेशन भी उनके साथ होना चाहिए।
हम्म
ये कि सिर्फ Madarsa एजुकेशन के तहत लाकर मुसलमानों को सिर्फ एक बंद कमरे में बंद कर देंगे, ये ठीक नहीं है। उनको मॉडर्न एजुकेशन की भी ज़रूरत है।
हम्म
तो ये मॉडर्न एजुकेशन जब तक नहीं आएगा मुसलमानों में तो वो mainstream में आने के लिए तैयार नहीं हो सकते। सिर्फ एक मस्जिद में जाकर नमाज़ पढ़ा देने से उसका पेट नहीं भर सकता। उसको कुछ ना कुछ ऐसे काम भी करना चाहिए जिसके ज़रिए वो अपनी माशी तरक्की करे, अपने ख़ानदान को पाले और खुशहाल ज़िंदगी गुजार सके।
हम्म।
मौलाना आज़ाद नेशनल जो फेलोशिप आप दे रहे हैं, ये हमें बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है कि ये उन लोगों को, कुछ लोगों को तो मिल जाता है, लेकिन जो पीएचडी में एनरोल्ड होते हैं उनको क्यों नहीं मिलता है? इसमें ऐसे भी कुछ लोग हैं जो गोल्ड मेडलिस्ट हैं, जो इसमें एमफिल में डिस्टिंक्शन होल्डर हैं। क्या क्राइटेरिया है माइनॉरिटी मिनिस्ट्री का? किस बुनियाद पे इन लोगों को वो स्कॉलरशिप नहीं मिलता है? उनकी इनकम भी कम है।
मौलाना आज़ाद फेलोशिप ये मिनिस्ट्री नहीं कर रहे हैं, we are interested to UGC. UGC जो नॉर्म्स सब ऑल इंडिया लेवल पे फेलोशिप को नॉर्म्स रखे हैं वही हैं। अगर आप इसमें कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो हमको लिखें, हम यूजीसी को देंगे, बात करेंगे।
इस सिलसिले में एक छोटा सा सवाल इनको भी कहूँगा जिससे आपके सवाल का भी आ, आपके सवाल का भी जवाब मिल जाएगा।
आपका भी आक्रमण फिर उन्हीं पर।
देखिए, आपने आंकड़े दिए कि रिसोर्स एलोकेशन कैसे हुए हैं, अलग अलग कार्यक्रमों में कैसी प्रगति हुई है। आप जानते हैं कि जन समुदाय में, इंटेलेक्चुअल कम्युनिटी में आपके जो सरकारी आंकड़े होते हैं उनके ऊपर एक रीजनेबल एक डिस्ट्रस्ट है।
ये तो I agree,
और मुझे ऐसा लगता है, अगर आपकी गवर्नमेंट के रिपोर्ट में ही कहा गया है कि National University of Educational Planning and Administration में ये बताया है कि सोशल सेक्टर में धनराशि के आवंटन के बावजूद मुस्लिम्स के फेवर में उनकी प्रोग्रेस जो है वो एससी एसटी की तुलना में कम है। नेशनल सैंपल सर्वे के डेटा से ये मिलता है कि मुस्लिम्स का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का ग्रोथ रेट जो है वो सारे कम्युनिटीज से कम है। ये जो है ये प्रश्न चिन्ह लाता है। मैं समझता हूँ जो कंचन एलाइजा जी ने कहा कि छः साल के बाद में एक ऐसा रिव्यू होना चाहिए डेटाबेस के बेसिस पे, ताकि एक सब लोगों के सामने डिस्पैशनेट ढंग से आंकड़ों के जरिए दिखा सकें कि वाकई प्रगति हुई है क्या नहीं हुई है। और उसमें मैं समझता हूं महिलाओं का एक सिग्निफिकेंट कंपोनेंट होना चाहिए और ये एक अगर डिस्पैशनेट ढंग से इंटेलेक्चुअल्स को लेकर सरकारी समर्थन के साथ में अगर हम ऐसा निकालेंगे तो निश्चित रूप से कुछ जो मिसगिविंग्स है उस पर हमें मिल सकेगा। और मैं समझता हूं यही हमारा कार्यक्रम होना चाहिए।
I, I fully agree with him, and then there is need for evaluation and uh, after six years, and we are doing it, we are working on that.
जी,
बट बिफोर 2014।
<laughs> बहुत कम वक्त आप दे रहे हैं, लेकिन उम्मीद है कि यहाँ पर जो मौजूद तमाम लोग हैं और जानकार हैं, इनकी जो बातें थीं उससे बहुत सारे मसले लोगों के सामने आए होंगे और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में सरकार की तरफ से ये जो सवाल उठाए गए हैं उसका छोटा सा ही सही लेकिन कुछ हद तक, अ, ज़रूर हल निकालने की कोशिश की जाएगी।
Within this year.
आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका भी शुक्रिया।
ज़रूर ज़रूर।